हेलो दोस्तों, WE CARE PHARMACY के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं remdesivir injection के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे remdesivir injection है क्या, किस लिए इसका इस्तेमाल कोविड नाइन्टीन में किया जाता है, कैसे ये बॉडी में काम करता है और क्या इसके फ़ायदे आपको देखने को मिल सकते हैं, क्या साइड इफेक्ट इसके आपको देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं remdesivir है क्या। दोस्तों, remdesivir एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antiviral medicine है जिस जो काफ़ी इफेक्टिव है उन पेशेंट के लिए जो हॉस्पिटलाइज्ड हैं सीवियर कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन से। दोस्तों, कुछ स्टडी सजेस्ट करती हैं कि जब remdesivir injection दिया जाता है तो पेशेंट जल्दी रिकवर करता है as compare to other treatment. तो remdesivir injection से पेशेंट को जल्दी आराम होता है, इसलिए remdesivir injection आजकल इतना ज़्यादा मार्केट में मशहूर है, इतना ज़्यादा शॉर्ट भी इसीलिए हुआ है। ये काम कैसे करता है इसके बारे में हम जानते हैं दोस्तों। दोस्तों, remdesivir injection इनहिबिट करता है आरएनए डिपेंडेंट एंजाइम को, जिसको आरएनए polymerase भी कहते हैं, जो हेल्प करता है SARS-CoV-2 वायरस को। सार्स से यहाँ पर मेरा मतलब है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। उस वायरस को बॉडी में रेप्लिकेट करने में ये रोकता है। तो जब remdesivir injection दिया जाता है तो वायरस की कॉपी बॉडी में नहीं बनती और वो बॉडी में जो उसका फैलाव है, जो वो बॉडी में ज़्यादा बढ़ता है, वो रुक जाता है और इस इंजेक्शन से बॉडी में viral load भी कम होता है, तो इसलिए remdesivir injection दिया जाता है। अब बात करते हैं remdesivir injection कोविड नाइन्टीन में काम कैसे करता है। तो दोस्तों, कोविड नाइन्टीन लंग्स पर इफेक्ट करता है और ऑक्सीजन रेट को कम कर देता है। तो remdesivir injection लंग्स को डैमेज होने से बचाता है और उसकी जो वायरस की रेप्लिकेशन है उसको रोकता है, जिस वजह से ऑक्सीजन रेट मेंटेन रहता है, डाउन नहीं होता। बात करते हैं इसको लेने से साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं। काफ़ी केसेस में दोस्तों देखा गया है कि remdesivir से रेड ब्लड सेल हैं वो कम होते हैं, जिसको एनीमिया भी बोलते हैं जिस डिजीज़ को, और फीवर भी आ सकता है। इसके इस्तेमाल से हाइपोटेंशन यानी लो ब्लड प्रेशर भी देखने को मिल सकता है, नोजिया वोमिटिंग की समस्या भी देखने को मिल सकती है। लेकिन ये सभी साइड इफेक्ट हर केस में देखने को नहीं मिलते, बहुत रेयर केसेस में देखने को मिलते हैं। तो बात करें अगर दोस्तों एक्सपर्ट एडवाइस की, तो remdesivir injection को 12 साल से ऊपर के ही हॉस्पिटलाइज पेशेंट को दिया जाना चाहिए। 12 साल से कम के पेशेंट को इंजेक्शन नहीं दिया जाता। जिनका वेट 40 केजी से कम हो उन पेशेंट को भी ये इंजेक्शन नहीं दिया जाता। तो 40 केजी से ऊपर वाले वेट पेशेंट को ये इंजेक्शन दिया जाना चाहिए। दोस्तों, ये इंजेक्शन लगाने से पहले कोई पेशेंट अगर किडनी और लीवर जिसका डैमेज है तो ये इंजेक्शन लगाने से पहले उसको जांच लेना चाहिए कि उसका लीवर और किडनी कैसे काम कर रहा है, और इंजेक्शन लगने के बाद भी इन दोनों ऑर्गन्स की कंडीशन को जांच लेना चाहिए। दोस्तों, इस इंजेक्शन को इंट्रावेनस दिया जाता है, यानी डायरेक्ट नस में लगाया जाता है। बात करें अगर remdesivir की सेफ्टी एडवाइस की, तो इस इंजेक्शन को लेने से पहले, खरीदने से पहले आप एक्सपायरी और इंजेक्शन की पैकिंग को अच्छी तरह से जांच लें, क्योंकि इस समय ये इंजेक्शन काफ़ी शॉर्ट हो रहा है, क्योंकि मार्केट में इसको ब्लैक किया जा रहा है, क्योंकि इसकी प्रोडक्शन बहुत कम है और मार्केट में डिमांड बहुत ही ज़्यादा इसकी अभी चल रही है।
तो इस इंजेक्शन को ब्लैक करके ज़्यादा रेटों में भी बेचा जा रहा है। हमेशा इस तरह से इस इंजेक्शन को ना खरीदें। अगर आपको ये डायरेक्ट मार्केट से खरीदें और इसको चेक कर लें कि एक्सपायरी और पैकिंग इसकी ठीक हो। प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग पेशेंट को ये इंजेक्शन लगाने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें, बिना डॉक्टर की सलाह के इस इंजेक्शन को ना लगाएं। इस इंजेक्शन को सेल्फ मेडिकेट ना करें, खुद से ना लगाएं, क्योंकि एक इमरजेंसी ड्रग है, तो इसे डॉक्टर की सलाह के साथ ही लेना चाहिए। तो दोस्तों ये था remdesivir injection के बारे में मेरा रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव तो कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में लगे घंटे के आइकन को दबा दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।